हाई अब्रिवन मा नेम इस कनिया पतेल एंड वेलकम तो मा यूटुब चैनल आज हम इंपोर्टेंट ट्रिक फॉर करेंगे इन और्गिनिक केमेस्ट्री का इंपोर्टेंट टॉपिक है इससे पहले हमने इस प्रकार बोरेन के बॉंडिंग के हिसाब से हम एस्ट्वाइक्स नंबर निकालते थे यह मैंने वीडियो बनाया है इसके उपर आप प्लीज आके लिंक चेक कर सकते हैं और वीडियो पहले देख सकते हैं यह है ट्रिक है फॉर एस्ट्वाइक्स नंबर निकालने के लिए जो मेन प्रोसेस है हमारा वो इस्ट्रक्चर को देखके हम एस्ट्वाइक्स नंबर निकालते हैं परन्तु यह जो यह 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 जो है ट्रिक है एस्ट्वाइक्स नंबर निकालने के लि डाइबोरेन है हमारा number of hydrogen जैसे कि यहाँ पे 6 है से minus करेंगे number of boron जैसे कि यहाँ पे है 2 तो 6 minus 2 equal to हमारा आ जाएगा 4 तो यह 4 जो आ गया उसको step 2 में अब कैसे करेंगे see both अब देखेंगे दोनों को देखिए यह हमारा 4 है और यह 6 है डाइबोरेन में यह B2 है यह 6 है दोनों even number है मतलब दोनों समसंख्या हैं तो यह जो 4 है तो इसको क्या करेंगे आफ इस तरीके से टोरेंगे कि even number 2 even number में बड़ाबर बढ़ जाए ठीक है समझ लिए पहला step तो आप यह करेंगे कि 6 से 2 को जितना भी hydrogen होगा उससे जितना भी boron होगा उसको दोनों को घटा देंगे तो आपको एक संख्या प्राप्त होगा अब इस संख्या को देखिए अब उसके बाद आप चेक कीजिए कि यह जो boron है और hydrogen दोनों समसंख्या हैं तो इस 4 को इस प्रकार से आपको टोड़ना है कि समसंख्या दो बराबर समसंख्याओं में हुए बढ़ जाए तो 4 को हम करेंगे 2 प्लस 2 तो यह 2 प्लस 2 को यह 2 और 2 जो होगा यह जो संख्या आपको मिल जाएगी S के लिए 1 दो हो जाएगा S के लिए 2 हो जाएगा मतलब S 2 Y X नंबर में आपको S मिल गया और X मिल गया अब हमारे पस T और Y को संख्या ग्याद करना है तो T और Y ग्याद करने के लिए आप क्या करिए Step 3 में क्या करते है Now take different between B and S ठीक है तिसरा Step है आपको B और S को घटाना है B और S मतलब आपको S की संख्या मिल गई है ये 2 और B की संख्या है 2 तो दोनों को घटा देंगे तो आपकी संख्या आजाएगा 0 जो की मान होगा T का तो यहाँ पे आप लिग जाएगे T अब हमको X का मान मिल गया S का मान मिल गया और T का मान मिल गया अब Y कमान ग्याद करने के लिए एक step देखिए Y कमान ग्याद करने के लिए आपको करना पड़ेगा The sum of STYX number is always average of H and B Hydrogen और जो बोरेन होगा हमारा Hydrogen और बोरेन का जो है average होगा जैसे कि हाँ पर Hydrogen और बोरेन का sum of total तो जितना भी STYX number का जोडने से जितनी संख्या प्राप्त होगी वो बराबर होगा यह Hydrogen और बोरेन के average को जोडने से जैसे कि Hydrogen 6 है बोरेन 2 है दोनों को अगर जोड के average निकालेंगे तो हमारा 4 आएगा तो यह 4 किसके बराबर होगा इन 4 संख्या को जोडने से जो संख्या प्राप्त होगा वो भी इसके बराबर होगा तो देखे यहाँ पे हमको अभी तक 3 संख्या प्राप्त है 2, 0 और 2 तो इसको जोडेंगे तो हमको 4 प्राप्त हुआ मतलब यहाँ पर इसका average भी 4 है और इसको जोनने पर 4 प्राप्त हुआ मतलब अब y के लिए हमारे पास संख्या नहीं बची है तो उसके जगह हम 0 यूज कर सकते हैं 0 लेंगे तो y कहमान यहाँ पर 0 हो जाएगा मतलब तीसरा संख्या y का संख्या ग्याद करने के लिए आपको इन दोनों का average निकालना पड़ेगा अगर वह 4 है और इनको सब को जोनना पड़ेगा वह 4 है दोनों बराबर हो गया मतलब कोई और संख्या एक लेंगे तो 5 हो जाएगा जो की सही नहीं होगा तो इसलिए हम यहाँ पर 0 यूज करेंगे तो इस परकार हम STYX नंबर जो है इस ट्रिक की सायता से निकाल सकते हैं इसका एक और एक्जामपल से आपको बताता हूँ इसको मैंने सिंपल तो यह किस निकाला है अब थर्ड इस्टेप है B मानस S करेंगे तो बोरोन मानस S 4 मानस 4 इक्वल टो 0 तो हमारा 0T आ गया अब यहाँ पर यह फोर पॉइंट समझिए फोर तो हमारा रूल है कि 10 से मलब इसका टोटल संख्या कितना हो जाएगा अब हमारे पास इसका टोटल हो गया 4, 4, 5, 6, 7, 7 हो गया अब इसका एवरेज मिकालेंगे दोनों का 10, 4, 14 अपन 2, 7 तो इसका 7 हो गया अब इसका टोटल संख्या यह हमारा यहाँ पर 7 नहीं हो है 6 हुआ है अभी तक क्योंकि अभी हमको X मिला है T मिला है और S मिला है Y नहीं मिला है इसलिए इसका संख्या हो गय टेट्राबोरेन का निकाल सकते हैं S2X नंबर इस पर कर हम B5H11 का निकाल सकते हैं अब देख सकते हैं note that एक important note इसको कर लिजिए कि for compound having B equal to 6 or more so BH difference of 4 is taken as value अगर compound में B6 से ज़्यादा होता है B5 है यहाँ तक B6 से ज़्यादा होता है तो BH difference जो होता है हमारा उसको जो है 4 मान लेते हैं S value के लिए हमेशा 4 ले लिया जाता है जो इसका जो अंतर होता है उसको 4 मान ले जाता है metric है यह आप उसी system से निकालेंगे तो भी बनेगा यह याद रखने की जोरत नहीं है लेकिन इसको याद रखेंगे तो आपको थोरी सहलियत होगी जैसे कि B6 से ज़्यादा वाला यह एक है hexaboran का example है तो उसी प्रकार आप 10 में 6 गसाएंगे तो आपको 4 मानेगा तो इसको एज़ेटी यहाँ ले सकते हैं एज़ेटीस ले सकते हैं हाँ ओई सॉरी यह नोट याद रखना पड़ेगा यहाँ पर इसको एज़ेटीस चाल ले लेना है इसको 0 लेना है यहाँ पर आपको डिवाइट करने क्या आप सकता नहीं होगी अगर B6 से ज़्यादा संख्या होती है बाकी रूल वही होगा B से X दो आएगा इसको डिवाइट कीजिए जितना संख्या है उसके बाद जो बचेगा वो दो P कमाना जाएगा इस पकार आप हेक्जाबोरेन का भी निकाल सकते हैं तो यही है ट्रिक है I hope कि आपको पसंद आया होगा आपके लिए यूसफुल होगा अगर यूसफुल है तो प प्लाप दो आपके लिए बादान का भी निकाल सकता है जोलोगा इसके लिए जस्ट वर